नमस्कार दोस्तों, digital study for you channel आपका स्वागत करता है। आज हम RAILWAY Group D की लेटेस्ट सैलरी स्लिप लेकर आए हैं। देखेंगे कि लेटेस्ट सैलरी स्लिप में कितना इंक्रीमेंट किया गया है और इस सैलरी स्लिप में क्या फ़र्क है। क्या एक S S C M T S की सैलरी ज़्यादा है या RAILWAY Group D की सैलरी? अगर आप लोगों ने S S C M T S की लेटेस्ट सैलरी स्लिप नहीं देखी है तो मेरे वीडियो लिंक में जाके ज़रूर उस स्लिप को देखें, तब आपको पता चलेगी कि सरकारी नौकरी की कितनी औकात है, कि एक चपरासी कितने लेवल तक की सैलरी उठाता है और एक हायर ऑफिसर कितने लेवल तक की सैलरी उठा सकता है। मैंने double A O, postal assistant, L D C, M T S, C H S L के सारे जितनी भी पोस्टें हैं सबकी सैलरी स्लिप अपडेट की है। साथ में D F C C I L की तैयारी करने वाले या Railway की तैयारी करने वाले या S S C C G L की तैयारी करने वाले मैथ सेक्शन में जाके मेरी प्लेलिस्ट में मैथ के क्वेश्चन देखें किस ट्रिक से मैंने सॉल्व किए। मैं राकेश यादव सर का स्टूडेंट हूँ, इसीलिए मैं उनके सारे ट्रिक को फॉलो करता हूँ और सारे क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ, साथ में अपनी कुछ नई ट्रिक बनाने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए हम RAILWAY Group D की लेटेस्ट सैलरी स्लिप को देखते हैं कि इसमें पैसों की बारिश कितनी होती है, सरकारी नौकरी वालों की बल्ले बल्ले कैसे होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Group D की सैलरी आपकी स्क्रीन पर यह रही। ये Group D में हॉस्पिटल असिस्टेंट की सैलरी स्लिप है, मतलब मेडिकल डिपार्टमेंट की सैलरी स्लिप है। आप सोचेंगे कि Railway में कौन सी मेडिकल डिपार्टमेंट आ गई भाई? Medical department railway group D में होता है, आप सब लोग जानते हैं अगर Group D की तैयारी करने वाले हैं। आप इस सैलरी स्लिप में देखिए, इस सैलरी स्लिप में आपने एक बात तो नोटिस की होगी, इसमें जो सैलरी स्लिप में बेसिक पे लिया गया अट्ठारह हज़ार पाँच सौ लिया गया है। कहने का मतलब इसमें एक इंक्रीमेंट लगने के बाद की सैलरी स्लिप है और ये सैलरी स्लिप जो है लेवल वन के अंडर में आती है और वेतन जो वृद्धि तिथि ये एक जुलाई 2021 है। कहने का मतलब एक जुलाई 2021 को नया इंक्रीमेंट लगेगा, उससे पहले की सैलरी स्लिप है। डेट ऑफ ज्वाइनिंग इस बंदे की कब हुई है? उनतीस आठ दो हज़ार उन्नीस को हुई है। समझ रहे हैं आप? तो अगर हम बेसिक पे की बात करें तो अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बेसिक पे है, डी ए जो है तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस है। प्रेजेंट टाइम में सत्रह परसेंट डी ए चल रहा है, लेकिन आने वाले एक दो महीने में इक्कीस परसेंट का डी ए होने जा रहा है। एच आर ए जो है अट्ठारह सौ है। अट्ठारह सौ एच आर ए होने का मतलब इसकी जो सिटी है जेड सिटी है, किसी गांव में बिलोंग कर रहा है। यही अगर शहर में होता तो इसकी सैलरी पाँच से छः हज़ार रुपये ज़्यादा होती। और अगर हम बात करें इसमें जो हॉस्पिटल पेशेंट केयर अलाउंस मिलता है इकतालीस सौ, मतलब हॉस्पिटल के अंदर काम करने के इकतालीस सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं। समझ में आई बात? तो इस तरीके से हमारी जो ग्रॉस सैलरी बन जाती है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अंठानवे रुपये बच जाती है। अब कुछ पेंशन काटेगी सरकार, दो हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये पेंशन काट ली। पेंशन काटने के बाद आपके अकाउंट में छब्बीस हज़ार एक सौ तिहत्तर रुपये क्रेडिट कर दिए जाते हैं, मतलब जमा कर दिए जाते हैं। कहने का मतलब अगर मोटा मोटी हम बात करते हैं RAILWAY Group D की एम्प्लॉय की स्टार्टिंग में जो सैलरी होती है पच्चीस हज़ार, चौबीस से पच्चीस हज़ार के बीच में बनती है और इंक्रीमेंट लगते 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 ये सैलरी अस्सी से पचासी हज़ार के आसपास जाती है, जो कि एक रिटायरमेंट वाले बंदे को मिलती है। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए RAILWAY Group D के एग्ज़ाम के लिए। और आपको इस सैलरी का लाभ लेने के लिए आपको Group D की तैयारी अच्छे से करनी होगी और साथ में Railway की भी तैयारी अच्छे से करनी होगी। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए बाय, गुड नाइट।